डाउटमेंट पर कीजिए अपने सारे government exams की त्यारी, सिखे नियु टिप्स इन ट्रिक्स और सफाया करें अपने सारे math doubts का डाउनलोड कीजिए डाउटमेंट आप भी है फिर what's up कीजिए अपने doubts 8400 400 400 पर question is to find the smallest number by which 66 must be multiplied to make the result divisible by 18 तो हमें find out करना है कि 66 में किस number से multiply करें ताकि वो जो number है वो 18 से exactly divisible हो जाए ठीक तो 66 अगर हम factor करें तो यह आएंगे 6 into 11 और 11 एक prime number है तो यह तो किसी number से divide होगा नहीं अब हमें यह पूरा number है इसको हमें divide करना है 18 से है तो और 18 के factor करेंगे तो 18 के factor होंगे 3 into 6 तो देखिए 6 तो factor हमें 66 में already present है तो इस 66 को 18 से divisible करने के लिए 66 में 3 का भी factor होना मुझूद है क्योंकि 18 के factor उसमें 3 का factor है तो इसलिए हमें 66 में किसा multiply करना होगा 3 से ताकि इसमें 6 और 3 दौना का factor मिल जाए और जिससे 66 एक 18 से number divisible हो जाए सब्सक्राइब करना है तो देखिए नमबर इस 3 तो कर्रेक्ट अप्शन इस 3 एए उप्शन डाउट्रेंट पे किजिए अपने सारे गवर्मेंट एक्जाम की त्यारी सीखे न्यू टिप्स और सफाया करे अपने सारे मैच्च डाउट्स का डाउट्लोड कीजिए अपने डाउट्स आप भी है फिर वाट्साप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार्सो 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 पर